नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का Malviya Classes परिवार में। और आज मैं rrb ntpc की इस वैकेंसी की बात कर रहा हूं जो इस बार पहली बार रिक्रूटमेंट यानी पहली बार डायरेक्ट भर्ती हो रही है, जिसकी, जिसका नाम है Commercial Cum Ticket Supervisor। ये लेवल सिक्स की जॉब है प्यारे साथी, ये लेवल सिक्स की जॉब है, बयालीस सौ ग्रेड पे पर सबसे बेस्ट जॉब है और इसमें प्रमोशन भी बहुत अच्छा है। तो मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा, जॉब प्रोफाइल पूरी डिस्कस करने वाला हूं। चाहे आपको इसके अंदर डाउट हो कि सर मुझे सिलेक्शन प्रोसेस जानना हो, ट्रेनिंग पीरियड कितना होता है, पोस्टिंग कहां पर, ड्यूटी कितना टाइम आपको काम करना पड़ता है, जॉब प्रोफाइल क्या है, वर्क क्या करना पड़ता है, प्रमोशन कितने साल में मिलता है, सैलरी के साथ साथ अलाउंस क्या क्या मिलते हैं, लीव कितनी है, ट्रांसफर कितने साल में हमें मिल जाता है, फैसिलिटीज क्या है, और यहां पर एडवांटेज और डिसएडवांटेज की भी बात करेंगे, और लड़कियों के लिए कितनी सही जॉब है ये भी। तो ये सारे मुद्दे आज इसलिए कहता हूं कि दस वीडियो देखने से पहले इस वीडियो को बस देख लेना, आपके सारे डाउट क्लियर होंगे और आप कहोगे विकास भैया सारी जॉब छोड़कर मैं इसकी तैयारी करूंगा, लाख तक सत्तर हजार सैलरी आपको स्टार्टिंग में मिलना शुरू हो जाएगा और मजा आ जाएगा। सर कैसे पूरा प्रोसेस जानेगा, लाख सैलरी भी हो जाएगी, पर अगर ऐसे समझोगे तो समझिएगा। देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि सर अगर हम सीसीटीसी, ठीक है, देखो भाई इसके अंदर दो चीजें मैं आपको बताना चाहता हूं। पहली चीज देखो, अगर आप करना चाहते हो इसकी तैयारी, ठीक है, chief commercial cum ticket supervisor के लिए, तो सबसे पहले आपको आप ग्रेजुएट, सबसे पहले क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होनी चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से है कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। एज की बात करें तो अट्ठारह से तैंतीस पहले थी, अब अट्ठारह से क्या कर दिया गया है, अट्ठारह से छत्तीस इसको कर दिया गया, क्योंकि कोविड की वजह से तीन साल का रिलैक्सेशन। अगर यहां पर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, देखिए सिलेक्शन प्रोसेस अगर आप जानना चाहते हैं तो यहां पर प्रमोशन कोटा के द्वारा पचहत्तर परसेंट लोग यहां पर सुपरवाइजर के लिए जाते थे, ठीक है। पर क्या हो गया है, कुछ इसमें आपके डिपार्टमेंटल एग्जाम भी होते हैं, जैसे कि आपने आ, आप किसी जॉब में थे railway में, लेवल वन से लेकर लेवल वन से लेकर चाहे टू में हो, थ्री में, यानी कि फाइव तक आप किसी में भी थे, अगर आप डिपार्टमेंट में किसी भी जॉब में थे ना railway में, ठीक है, तो आप एलडीसी, ठीक है, जीडीसी एलडीसी का एक एग्जाम होता है, उसके थ्रू भी दस परसेंट लोग यहां पर अप्लाई कर लेते थे। बात समझ में आ गई है, ठीक है। पर अब इस बार क्या हो गया, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हो गया, तो इससे क्या बेनिफिट होंगे, क्या क्या चीजें हैं, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है। आइए सबसे पहली बात हमारा क्या होगा, यहां पर सीबीटी वन होगा। सबसे पहले क्या होगा, सीबीटी वन होता है। प्रोसेस जान लीजिएगा, प्रोसेस क्या क्या होता है। सबसे पहले सीबीटी वन होगा, उसके बाद सीबीटी टू होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर मेडिकल होता है, और मेडिकल के बाद सीधा आपकी फाइनल मेरिट लगती है। सर फाइनल मेरिट किस पे लगती है, क्या चीजें, सब कुछ बताऊंगा। देखिए सीबीटी वन में आपका जीएस होता है, मैथ होता है और आपका reasoning होता है। जीएस चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, reasoning मैथ तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स और reasoning तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स, टोटल सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स का यहां पर हो जाता है, ठीक है। प्यारे साथी अगर आप इस नोट, अभी देखो दो हज़ार तेईस में एक नोटिस आया था, ये दो हज़ार तेईस का नोटिस है, थोड़ा साफ साफ देखने का प्रयास करिएगा। इस नोटिस में सीधा सीधा आपको एक बात, आ, कुछ बच्चों को ये लग रहा था सर अप्रेंटिस वाली जो जॉब थी उसको हटा दिया, पहले समझने का प्रयास करिएगा। इसमें देखो सारे मुद्दे यहां पर आपको मैं लेकर आया हूं, थोड़ा अगर इसको ध्यान से देखेंगे, थोड़ा मैं डार्क करके लाया हूं, इसको समझने का प्रयास सभी करेंगे, थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर होंगी।
यहां पर साफ साफ लिखा गया है, प्यारे साथी ध्यान से देखिएगा कि 50% vacancies chief commercial cum ticket supervisor के लिए क्या होती है, क्या होती है भाई, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता है कितना, 15%, जिसमें क्या होता है 10% रिक्रूटमेंट एलडीसी और जीडीसी के एग्जाम के थ्रू होता है, और 75% जो आपका प्रमोशन कैसे होता है, 75% जो आपका होता है, ठीक है, वो कैसे होता है, प्रमोशन के थ्रू होता है। बात समझ में आ गई? तो आपको इतनी बात समझ में आई जी सर। इसके बाद एक और इससे ऊपर एक लाइन लिखी हुई है, उसमें थोड़ा सा ध्यान सकते हो। कॉमर्शियल जो आपकी क्या थी, अप्रेंटिस वाली जॉब थी, और आपकी कॉमर्शियल टिकट जो आ, सुपरवाइजर वाली जॉब है, दोनों को साथ में क्या कर दिया गया है, मर्ज कर दिया गया है। तो ये थोड़ा सा पॉइंट समझ लीजिएगा, 2023 में नोटिस आया था, उसमें आपको बताया गया था, ठीक है, क्योंकि ये वैकेंसी भाई क्या होता है, ये वैकेंसी अब कुछ ऐसी होती है जो अलग से भी निकलती है, इसलिए ध्यान रखना, ठीक है। अब क्या होगी, इस बार डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हुआ, पहली बार हुआ है, ठीक है। अब देखिए मैं पूरा डिटेल में कल मैं ये वीडियो बना रहा था, पर वो पूरे से नहीं बन पाई, क्योंकि मुझे, मैं चाहता हूं कि पूरी जब डिटेल हो तभी मैं आपके सामने आऊं। राधे राधे, नमस्कार। अब देखिएगा इसमें यहां पर आप देख सकते हैं chief commercial cum ticket supervisor के लिए, ठीक है, 75% प्रमोशन कोटा, 15% डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और 10% एलडीसी एग्जाम के थ्रू, यानी कि जो डिपार्टमेंटल जो कुछ आ, किसी जॉब में थे आप वो एग्जाम देकर भी यहां पर हैं, ठीक है। तो 100% यानी लेवल 6 में अगर आप आ रहे हैं तो डायरेक्ट यहां से कर पा रहे हैं, और यहां से, यहां से लेवल 7 में आप 100% प्रमोशन कोटा के द्वारा कॉमर्शियल सुपरिंटेंडेंट बन सकते हैं, ठीक है। अब देखिएगा जो बच्चे सर मैं तो सीसीटीसी की जॉब में, जो सीसीटीसी की जॉब में थे, ठीक है, वो देखो लेवल 3 वाले हैं, ठीक है। अब यहां पर देख सकते हो जो क्लर्क की जॉब थी, ठीक है, कॉमर्शियल कम टिकट जो क्लर्क की जॉब थी वो कह रहे हैं ना आप लोग खत्म हो गई है। देखो 100% ये ना प्रमोशन कोटा के द्वारा ही होता है, अलग से वैकेंसी नहीं है, ठीक है। इसीलिए क्या होगा, ये डायरेक्ट प्रमोशन, यानी जो भी बच्चे वहां पर तैयारी कर रहे हैं, मतलब जो भी जॉब पर हैं, वो प्रमोशन के थ्रू 100 की 100% प्रमोशन कोटा के द्वारा ही इस पर पद ले सकते हैं, ठीक है भाई। आ गई बात समझ में। बहुत सारे कह रहे सर ये वैकेंसी नहीं है, ये क्योंकि 100% प्रमोशन कोटा के द्वारा है, ठीक है। अब यहां पर देखिए एक 2023 का नोटिस जिसकी मैं बात कर रहा हूं, यहां ध्यान से देखिएगा, हमारे सीसीटीसी, ठीक है, कॉमर्स, यहां पर हमारी जो सुपरवाइजर की जॉब है 17 पद आए थे पिछले साल, 2023 की बात कर रहा हूं प्यारे साथी, ठीक है, समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, हर साल इसी प्रकार वैकेंसीज आती थी, पर इस बार वैकेंसी की संख्या बहुत ज्यादा दी गई है, तो आपको परेशान होने की भी कोई जरूरत नहीं है। आ जाएगा। अब यहां पर 17 पद दिए गए थे, आप देखो मैंने आपके लिए जूम कर दो, बिल्कुल बड़ा कर दिया, देख सकते हो। ये पिछले साल का एक नोटिस था जिसमें आपको बताया गया है कि जो आपके यहां पद है 17 पद थे, ठीक है, इस प्रकार अलग से रिक्रूटमेंट निकलता था। अब देखिए ध्यान से समझिए, अब सीबीटी 1 की मैंने बात की तो सीबीटी 1 में मैंने क्या बताया, आपका 90 मिनट का एग्जाम होता है, जीएस 40, मैथ 30, reasoning 30, तो टोटल 100 क्वेश्चन 90 मिनट का समय मिलता है। इसके बाद सीबीटी जब आप 1 क्लियर कर देते हैं तब आप सीबीटी 2 में आते हैं, ठीक है।
सीबीटी टू अब सर सीबीटी टू में होता क्या है? ठीक है, अब सीबीटी टू जो होता है, सीबीटी टू में क्या होता है, देखिए सीबीटी टू में जो आपका जीएस होता है 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, मैथ 35 35 और reasoning भी 35 35। तो यहां भी 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स, वहां भी 90 मिनट समय मिलता है और यहां भी 90 मिनट ही आपको समय मिलता है। आगे बात कर लेते हैं प्यारे साथी। अब देखिए एक बड़ी बात यहां आपको बताता हूं, ठीक है, जो हमारा पिछला नोटिस था, अब से जो हमारा कल नोटिस आया है उससे पहले जो नोटिस था उसमें साफ साफ लिखा गया था, ठीक है, इसमें एक बात साफ साफ लिखी गई थी, मैं थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूं, ठीक है, थोड़ा मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। इन्होंने कहा था कि सीबीटी वन, जो भी बच्चे सीबीटी वन क्लियर करेंगे, सीबीटी वन, सीबीटी वन को सिर्फ और सिर्फ क्लियर करना है, क्वालिफाइंग मान लीजिए, ठीक है ना, जो मेरिट लगेगी वो सीबीटी टू को देखकर लगेगी। किसको? सीबीटी टू, सीबीटी टू जो होगा आपका, सीबीटी टू से आपकी फाइनल मेरिट लगेगी। तो अब क्या होगा, सीबीटी वन जो वैकेंसीज का 20 गुना बच्चा, 20 गुना बच्चा सीबीटी टू में लिया जाएगा, इन्होंने ये बोला था। यहां देखो 20 गुना बच्चा क्या लिया जाएगा, सीबीटी टू में लिया जाएगा, ये बोला था, ठीक है। अब आपके एग्जाम में क्या टाइपिंग टेस्ट वगैरह तो होता नहीं, तो डायरेक्ट आपका क्या होगा, यहां पर सीबीटी टू के बाद डायरेक्ट आपका क्या होगा, सीबीएटी होगा, ठीक है। अब सुनना मेरी बात, समझना, यानी कि अगर 20% बच्चा, पर जो कल नोटिस आया उसमें साफ साफ लिख दिया गया कि 20% बच्चा नहीं, 15% बच्चा, वैकेंसी का 15% बच्चा ही लिया जाएगा सीबीटी टू के लिए। क्लियर हो गई इतनी बात? बिल्कुल पूरा डिटेल में लाया हूं, समझने का प्रयास करिए। और सीबीटी टू के बाद जो हमारे क्या जाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बच्चे जाएंगे, जो सीबीटी टू के बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बच्चे जाएंगे वो कितने परसेंट जाएंगे सर, उसके बारे में बता दीजिए। तो भाई सीबीटी वन से सीबीटी टू में तो पंद्रह परसेंट बच्चे लिए जाएंगे, बात समझ में आ रही है। और सीबीटी टू से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आठ गुना बच्चे लिए जाएंगे, आठ गुना बच्चे लिए जाते हैं, ठीक है भाई, इतनी बात क्लियर हो गई जी सर। अब उसके बाद क्या होगा, उसके बाद हमारा अब डॉक्यूमेंट वगैरह, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो गया, टेंथ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन से आप भर रहे हैं भाई, ये तो ग्रेजुएट लेवल से है, तो ग्रेजुएशन की आपके पास मार्कशीट, और ध्यान रखना आप अगर पूरी तरीके से ग्रेजुएट है, यानी आपके पास हाथ में क्या है, ये बहुत सारे बच्चे सर मैंने तो कर ली पर मेरा फाइनल वो नहीं है रिजल्ट, जब रिजल्ट हाथ में होगा तभी आप इसकी तैयारी कर सकते हो, ठीक है भाई, इतना ध्यान रखिएगा। फिर मेडिकल आता है, मेडिकल में क्या क्या मांगा जाता है, मेडिकल जो होता है स्टैंडर्ड अगर बात करें तो बी टू लेवल आपसे मांगा जाता है, बी टू, ठीक है। बी टू में क्या होता है, आपका जो डिस्टेंस विजन है वो सिक्स नाइन सिक्स ट्वेल्व होना चाहिए, आ, आ, विद या विदाउट ग्लासेस भी, ठीक है। अगर हम बात करें नियर विजन तो आपका zero point six zero six, ये भी विद और विदाउट ग्लासेस होता है। और बहुत सारे बच्चे ऐसे सर मुझे कलर ब्लाइंडनेस, मुझे कलर में दिक्कत होती है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म भर सकते हैं प्यारे साथी, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं। अब उसके बाद जब आपका क्या हो जाएगा, आ, मेडिकल हो जाएगा, मेडिकल के बाद आपका मेरिट लगेगी, और मेरिट लगेगी प्यारे दोस्त फाइनल कट ऑफ के हिसाब से। अब जैसे देखो सीबीटी वन में अगर मैंने जैसे कट ऑफ की वीडियो तो नहीं है पर मैं आपको बता देता हूं, मोटा मोटा मैंने देखा 68 से 70 के बीच सारी कट ऑफ थी, ठीक है। इसी प्रकार क्या होगा, जब आपकी मेरिट लगेगी तो सीबीटी वन से नहीं, ये तो क्वालिफाई है, सीबीटी टू को देखकर लगेगी प्यारे दोस्त। तो सीबीटी टू जो आपका होगा, ठीक है, सीबीटी टू जो आपका होगा इसमें लगभग ऐसे मान के चलेगी, अगर यहां पर आपको 88 पर दिख रही है, सुनना भाई समझने का प्रयास करना, अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर विकास भैया मान लो 85 पे जा रही है, 85 पे मान लो, ठीक है, तो जो मेरिट लगेगी ना उस टाइम जो मेरिट लगेगी वो कम से कम 88 पर 89 इस प्रकार देखने को मिलेगी। बात समझ में आ रही है? तो सीबीटी टू के हिसाब से कट ऑफ की वीडियो नहीं है, तो मैं यहाँ पर आपको जो मैं डाटा मैं नहीं बता रहा हूं, मैं आपको एक बात बता रहा हूं समझाने का प्रयास। और एक चीज और बता देता हूं, जैसे कि यहां पर एक चीज और देखना, जैसे यहाँ पर आपके सौ, 100 बच्चे यहाँ पर क्वालिफाई लिए, 100 बच्चे क्वालिफाई हुए तो आपको 105 बच्चे लिए जाएँगे, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? जैसे आपका एसएससी पीछे ग्रुप डी का हुआ था, ठीक है, ग्रुप डी में क्या हुआ था, जैसे 100 वैकेंसी है तो लिए जा रहे हैं 155, इस प्रकार कुछ होता है, ठीक है ना। तो वो उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊँगा, पर मेरा मानना है कि मैं आपको इस वैकेंसी के बारे में पूरा बता दूँ। चलिए ट्रेनिंग जान लें। जब आप ट्रेनिंग पर रहेंगे और आफ्टर ट्रेनिंग की सुविधाएँ क्या-क्या चीजें होती हैं, देखो ट्रेनिंग के टाइम आपको 60 दिन की ट्रेनिंग होती है। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको 60 दिन की ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। बिल्कुल एक-एक बातें ध्यान से सुनते रहे, समझते हुए आगे बढ़िएगा, ठीक है मेरे दोस्त। इतनी बात समझ में आई? जी सर, अब ध्यान से देखिएगा जी, आ जाइए। जब आप ट्रेनिंग समय पीरियड में रहेंगे तो ट्रेनिंग पीरियड में 60 दिन की ट्रेनिंग होगी, जिसमें आपको ZRTI, ये क्या है सर, ये आपका जोनल, ठीक है, zonal zonal railway training institute में रहकर भी आपको तैयारी करनी सकती है, या आपका डिविजनल जो लेवल होता है उसमें भी जाकर आपको तैयारी करा सकते हैं। लैंग्वेज अपने हिसाब से, जिसको हिंदी पसंद है हिंदी में करिए, इंग्लिश पसंद है तो इंग्लिश में आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। railway के जिसमें क्या पढ़ाया जाएगा, railway के रूल, आपको अगर मान लो क्लर्क की जॉब पे रख दिया या आपको गुड्स गार्ड की या आपको टीसी के उस पर रखा गया तो आपको क्या काम करना है। अब आप सीसीटी से तो ऊपर हैं तो आपको इमरजेंसी में कहां काम करना पड़ेगा, ठीक है, या आपको अगर मान लो काउंटर पे ही बैठा दिया तो आपको क्या, मतलब वही चीजें आपको सिखाएँगे, वही रूल railway के, जिसमें आपको छह दिन क्लासेस होंगी, डेली आठ आठ घंटे आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। संडे में आपका एक ऑफ होता है, लीव आप सीएल ले सकते हैं। उसके बाद देखिए आगे बात कर लेते हैं प्यारे साथी आफ्टर ट्रेनिंग की, ठीक है। उसके बाद आफ्टर ट्रेनिंग की बात करते हैं। जब आपका ट्रेनिंग हो जाएगा तो ट्रेनिंग में बच्चा कहता है सर ध्यान सुन लेना भाई, पहले बच्चा सोचता है सर ट्रेनिंग में जो एग्जाम होगा वो कैसा होगा, वो आपको पास करना है और नॉर्मल एग्जाम है। जैसे आप देखो कार सीखने जाते हो तो कार सीखने का जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है उसमें नॉर्मल उसी की चीजें पूछी जाती है। इसी प्रकार ये होगा तो कम से कम 40 मार्क्स आपको लेकर आने ही आने हैं। पेपर जो होता है हिंदी इंग्लिश अपने हिसाब से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम किससे रिलेटेड होगा, ट्रेनिंग क्लास जो आपको ट्रेन कराया जाएगा, जो एग्जाम में, जो एग्जाम से पहले जो सात साठ दिन में आपको जो सिखाया वही सब लिए, मतलब नॉर्मल होता है, ठीक है। ट्रेनिंग में सैलरी कितनी मिलती है, देखो बेसिक पे जो होता है पैंतीस हजार चार सौ, डीए सत्रह हजार सात सौ, यानी कि आपका बेसिक पे का फिफ्टी परसेंट, ठीक है ना। और यहाँ पर साल में दो बार इंक्रीज होता है, तो एक एक या एक जुलाई में, ठीक है। तो यानी कि अप्रोक्स सैलरी अगर आपको मैं बात करूँ, ठीक है, अप्रोक्स सैलरी अगर मैं बात करूँ तो ट्रेनिंग के टाइम में आपको पचपन हजार रुपए के समथिंग आपको मिलती है, ठीक है। ट्रेनिंग के टाइम की बात कर रहा हूँ अभी, ठीक है।
अब देखिए पोस्टिंग की बात करें, एक्चुअल सैलरी कितनी मिलती है, सत्तर के समथिंग होती है, वो मैं बताऊंगा अभी। पहले यहां देखिए पोस्टिंग और ड्यूटी टाइम को भी जान लेते हैं कि हमारी पोस्टिंग कहां होगी। देखिए पोस्टिंग आपकी अच्छी सिटी में होती है, एक्स या वाई सिटीज में, जिससे कि आप अपने घर परिवार को भी अच्छे से रख सकें, अपने बच्चों को भी अच्छी जगह पर पढ़ा सकें, ठीक है। इसमें आपको स्टेशन पर रहकर भी जॉब करनी पड़ सकती है, जैसे कि डिप्टी सीटीआई के रूप में, ठीक है, या चीफ बुकिंग के रूप में, या पार्सल के, ठीक है, गुड्स क्लर्क के रूप में, ठीक है, या डीआरएम ऑफिस में भी आपको जॉब मिल जाती है, जैसे कि चीफ कॉमर्शियल क्लर्क के रूप में भी, यानी कॉमर्शियल ब्रांच में, ठीक है। बात समझ में आई। जिसमें ड्यूटी टाइम जो होता है भाई आठ घंटे आपका फिक्स होता है, आठ घंटे की आपको जॉब करनी है। नाइट ड्यूटी भी कभी-कभी आपको लग जाती है, नाइट ड्यूटी अगर आपकी होगी तो उसका आपको एक्स्ट्रा चार्ज मिलता है, ठीक है। साथ ही साथ शिफ्ट जॉब होती है, जैसे आपको छह से दो हो गई, ठीक है, दो से आपका क्या हो गया, दो से दस हो गया, या दस से रात दस से सुबह छह बजे हो गया, इस प्रकार हमारे तीन शिफ्ट में होता है। पर ये एक बार ध्यान रखना, ये टाइम आठ घंटे तो फिक्स है, पर कभी-कभी ये तो तब है जब आप वहां पर रहकर स्टेशन पर रह के काम कर रहे हैं। कभी-कभी आपको ट्रेन में भेज दिया तो वहां पर भाई आपकी ट्रेन आठ घंटे की थी पर वहां पर टाइम दस घंटे लग गया, ठीक है, तो उसका आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं मिलने वाला, इस तरह ध्यान रखिएगा, ठीक है। वीकली आपको एक ऑफ रहता है, ऐसा नहीं कि हर संडे मिलेगा, कभी संडे में किसी का मंडे फिक्स है, किसी का ट्यूसडे, इस प्रकार बदलता रहता है, किसी का फिक्स नहीं होता वीकली छुट्टी का, ठीक है, आ जाएगा। अगर हम बात करें यहां पर पीआरसी, सर ये पीआरसी क्या है, सभी ध्यान देखो, मैं हमेशा चाहता हूं कि आपको एक एक बातें समझाऊं, ठीक है। ये पीआरसी क्या होता है, पैसेंजर रिजर्वेशन काउंटर। अगर आपको वहां पर रख दिया है तो वहां पर फिक्स है, अगर आपको काउंटर पे बैठा दिया है कि पैसेंजर की जो रिजर्वेशन जो काउंटर होता है वहां पर बैठा दिया तो वहां पर फिक्स है कि संडे में आपकी छुट्टी होगी, ठीक है भाई, आ जाएगा। अब यह डिप्टी सीटीआई की बात कर ले, डिप्टी सीटीआई देखो भाई जितने भी दोस्त बैठे हैं सबको समझ में आ रहा है कि चीजें, बहुत डिटेल में ला रहा हूं वीडियो को, आ जाओ आगे, आगे देखो। डिप्टी सीटीआई में यहां पर ट्रैवलिंग ड्यूटी भी रहती है। देखो मान लो आप डिप्टी सीटीआई के उसमें आप आपको पोस्ट पे रख दिया तो क्या करेंगे, आपको ट्रैवलिंग ड्यूटी में आपको भेज दिया जाएगा, मतलब आपको ट्रेन में बैठा दिया, आपको वहां पर क्या करना पड़ रहा है कि वहां पर कितने आपके आ, क्या बोलते बॉक्स आए हैं, जैसे मैं नॉर्मली कहूं कि वहां पर आपको पार्सल आए हैं तो पार्सल का डाटा इकट्ठा करना, ठीक है, आपको स्टेशन मास्टर तक पहुंचाना कि कितने पार्सल यहां से जा रहे हैं, गुड्स आपको चीफ गुड्स क्लर्क में आप भेज दिया, ठीक है, ये सब चीजें, ठीक है। पोस्टिंग डीआरएम ऑफिस में रहेगी तो वहां पर आपको फिक्स है कि सुबह नौ बजे से आठ घंटे जॉब करनी है और दो घंटे दो संडे और सैटरडे आपको ऑफ भी मिल जाता है। तो मैंने पोस्टिंग और ड्यूटी टाइम की बात कर ली है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये पोस्ट कैसी है, Job Profile, यानी जिस पद के लिए हम सर सुपरवाइजर के लिए तैयारी कर रहे हैं, ये पोस्ट हमारी कैसी है। क्या आपको अभी तक सब कुछ समझ में आया? क्लियर है? क्लियर है? बोलो हाँ सर क्लियर है। पूरे यूट्यूब पे छान लेना अगर ऐसी वीडियो मिल जाए, ठीक है। लोग बस सैलरी कितनी है, सिलेबस, ये सारी बातें बताएंगे, मैं पूरा डिटेल निकाल के लाया हूं। अब ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, बिल्कुल ध्यान से सुनना समझना, आइएगा। अब यहां पर ध्यान रखना, अगर हम इस पोस्ट पर सुपरवाइजर की पोस्ट पर रहेंगे तो हमें ऑफिस में रहकर भी काम करना पड़ सकता है और फील्ड जॉब भी हमारी है, फील्ड पे भी काम करना पड़ सकता है। इसमें हमारा टिकट चेक करना भी हो सकता है एट स्टेशन, स्टेशन में प्लेटफॉर्म पर भी या ट्रेन के अंदर भी इमरजेंसी भी हम कर सकते हैं। जैसे आपने देखा कि कहीं पर सुपरवाइजर जो होते हैं वो भी घूमते रहते हैं, ठीक है, वो भी घूमते रहते हैं चेक करने के लिए, ठीक है, कभी कभी, ठीक है, वो भी किस रूप में, डिप्टी सीटीआई के रूप में, ठीक है। आ जाओ, जिसमें आपका पार्सल, जैसे आपकी गाड़ी में कितने पार्सल रखे हैं, स्टेशन मास्टर तक पहुंचा, खबर देना कि कितने पार्सल यहां से जा रहे हैं, ठीक है। गुड्स रिकॉर्ड, उनका जो रिकॉर्ड रखना है, ठीक है, चीफ पार्सल के रूप में भी या गुड्स क्लर्क। आपकी जो यहां पर जॉब होती है या तो ईसीआरसी के रूप में भी आपको रखा जा सकता है, डिप्टी सीटीआई के रूप में भी, गुड्स क्लर्क या चीफ गुड्स क्लर्क या आपका चीफ पार्सल के रूप में भी, ये तीन चार पोस्टों के लिए ही बनाई गई है, ठीक है। आ जाएगा। इसमें क्या होता है, आइएगा आगे बात कर लेते हैं। इसमें रिकॉर्ड भी आपको डीआरएम ऑफिस में अगर रखेंगे तो यहां फिक्स होती है जो कि आपको आठ घंटे ही करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आ जाओ, यहां पर क्या होता है प्यारे साथी, रिकॉर्ड को मेंटेन करना, ठीक है। यहां पर डिप्टी सीटीआई में गुड्स क्लर्क के रूप में भी आपको रखा जाता है, मैंने भी बताया। साथ ही यहां पर रिकॉर्ड मेंटेन करना कि एक रजिस्टर होगा, उस मतलब वहां पर क्या हो रहा है, कितने पार्सल जा रहे हैं, कितने मतलब सारी जानकारी आपके उसकी रजिस्टर में आपको देनी। और इसके लिए सिर्फ ऐसा नहीं कि खुद ही सब कुछ लगा पड़ना है, नहीं, आपको यहां पर असिस्टेंट भी दिए जाएंगे, जैसे सीसीटीसी या आपका यहां पर सीसीटीसी सुपरवाइजर जो होंगे वो भी, या चीफ आपके क्या हो गए सीसीटीसी, ये सब लोग आपको मिलेंगे, ठीक है। यूनिफॉर्म जो होती है ब्लैक पैंट व्हाइट शर्ट होती है, या लड़की हो चाहे लड़का, ये सबसे अच्छी जो मैं इसको मानता हूं, क्योंकि भाई हमें एक सम्मान मिलता है। जैसे स्टेशन मास्टर, वहां पर देखो क्या होता है भाई, हम लोगों को ड्रेसेस नहीं मिलती हैं, ठीक है, पर यहां पर ड्रेस मिलेगी तो लोग तुमको इज्जत देंगे, है ना, कि यार कोई अधिकारी आ रहा है। अरे देखो अब यहां पर देखो प्रमोशन की बात कर लें तो देखो प्रमोशन की बात कर लें, सभी लोग ध्यान से सुनने का प्रयास करिएगा। अब मान लो आप क्या हो गए, आप चीफ CCTS, ध्यान से सुन ले, आप चीफ, ठीक है, Commercial Cum Ticket Supervisor की जॉब पर थे, आपको प्रमोशन जो मिलेगा, पहला प्रमोशन आठ से दस साल में मिलता है प्यारे दोस्त, आठ से दस साल में पहला प्रमोशन मिलेगा आपको सीएस की जॉब में। सबकी फुल फॉर्म यहां पर लिख रखी है, देख सकते हैं। और सोचो कि आपको पहली बार कितना बड़ा फायदा कि बयालीस सौ ग्रेड पे की वैकेंसी पे आपको जॉब मिल रही है, ठीक है। उसके बाद आप सीएस की जॉब पर जाते हैं, फिर प्रमोशन के थ्रू आप एसीएम भी बन सकते हैं, ठीक है। एसीएम वाले जो होते हैं वो डीसीएम बनने के लिए कम से कम दस साल का प्रोसेस यहां पर भी लग जाता है, ठीक है। पर ध्यान रखना जो आपका एसआर, डीसीएम, डीसीएम और एसीएम जो होता है यूपीएससी के थ्रू भी इनको अप्लाई करते हैं, इस बात का ध्यान, ज्यादातर लोग वहीं से अप्लाई करते हैं, पर यहां पर एक लंबे प्रोसेस के बाद तक आप यहां तक तो पहुंच सकते हैं, ठीक है, यहां भी पहुंच सकते हैं पर यहां नहीं पहुंच सकते, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये सीधा डायरेक्ट यूपीएससी के थ्रू है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी वैकेंसी है प्यारे दोस्त। अगर हम इसमें बात करें अब सैलरी, अब सैलरी देख लेते हैं और काम तमाम हो जाएगा भाई। देखो सैलरी लेवल सिक्स की है, ग्रेड पे बयालीस सौ है, बेसिक पे आपको पैंतीस हजार चार सौ। अब डियरनेस अलाउंस की बात करें तो सत्रह हजार सात सौ पचास परसेंट, यानी बेसिक पे का आपका कितना हो गया पचास परसेंट, ठीक है। अब यहां पर सैलरी जो होती है हर छह महीने में इंक्रीज होती है, जैसे एक जुलाई में और एक आपका जनवरी में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एचआरए जो है सिटीज के हिसाब से एक्स सिटीज में बेसिक पे का तैंतीस परसेंट, तीस परसेंट, वाई सिटीज का बीस परसेंट और जेड में बेसिक पे का दस परसेंट, ठीक है। ट्रैवलिंग अलाउंस की बात करें तो भाई एक्स सिटीज का चौवन सौ और वाई और जेड सिटीज का सत्ताईस सौ। जेड सिटीज में कम रखा जाता है पर इमरजेंसी में जाना पड़ जाता है, तो इसलिए वो भी लिखा हुआ है। अगर यहां पर बात करें कि नाइट ड्यूटी अलाउंस जो होता है वो आपको अलग से मिलता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आपका कभी-कभी नेशनल हॉलीडे जो पड़ जाता है तो उसकी सैलरी भी आपको अलग से मिलती है दोस्त, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है।
ट्रैवलिंग अलाउंस की बात करें तो एक हज़ार, जैसे आप अगर यहाँ से आठ किलोमीटर से, देखो अगर आपको स्टेशन पे रहकर हो तो वो आपको फिक्स सैलरी है, पर अगर आपको कभी ट्रेन में भेज दिया तो अगर आठ किलोमीटर से आप दूर जाते हैं तो आपको पर डे का एक हज़ार रुपए यहाँ पर मिलता है। पर वहाँ पर अगर आपको आठ घंटे से ज़्यादा टाइम लग गया ना तो उसका आपको कोई चार्ज नहीं मिलेगा, उसका नहीं मिलता, इस बात का ध्यान रखिएगा। एनपीएस की बात कर लेते हैं तो एनपीएस में देखो भाई 10 परसेंट बेसिक पे का, ऊपर से डीए दोनों को मिलाकर पाँच हज़ार रुपए ये मिलेंगे, ठीक है। गवर्नमेंट की तरफ़ से जो आपको कंट्रीब्यूशन मिलता है तो वो क्या होता है, बेसिक पे का चौदह परसेंट और डीए का, तो यानी सात हज़ार ये टोटल मिलाकर आपको एनपीएस कितना मिलता है, बारह हज़ार सात सौ चवालीस ये मिलता है, ठीक है। तो अगर हम ग्रो आपको इन हैंड सैलरी की बात करें तो एक्स सिटीज में मिनिमम बात कर रहे हैं, मैक्सिमम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि भाई हमने सिर्फ़ नॉर्मल यही, इसमें अलाउंस तो बहुत सारे मिलते हैं भाई साहब, जैसे आपका ना तो हमने एनडीए इसमें काउंट किया ना एचआरए काउंट किया, ये आपको अलग से मिलेगा। आप नाइट ड्यूटी एक्स्ट्रा कर रहे हो तो उसका आपको अलग मिलेगा, ठीक है। तो इन चीजों में आप ध्यान रखें, ग्रोस सैलरी जो मिलती है वो आपको 69, ठीक है, यानी कि सत्तर हजार मान के चलिए, ठीक है, और नेट पे तर, यानी कि आपको इतनी सैलरी होती है पर काट पीट कर आपको तिरसठ हजार आपको मिनिमम मिलती है, ठीक है। वाई सिटीज में बासठ हजार और जेड सिटीज में यहाँ भी साठ हजार मान पर मिलती चौवन हजार है, तो यानी कि ये मिनिमम है। मैक्सिमम अगर मैं बात करूँ, मैक्सिमम यहाँ पर सत्तर हजार आप मान के चलिए, सब कुछ मिलाकर आपको सत्तर हजार आपकी जेब में आ जाते हैं मेरे दोस्त, ठीक है मेरे दोस्त। आ जाओ आगे बात कर लेते हैं लीव और अलाउंस। इसमें एक चीज और बताना भूल गया, बता देता हूँ। इसमें क्या होता है प्यारे दोस्त, इसमें एक बड़ी बात है कि जब आपका होली दिवाली होता है ना, जैसे आपका होली दिवाली हो गया तो वहाँ पर आपको फिक्स है, वहाँ पर आपको फिक्स होता है कि आपको सत्रह हजार रुपए फिक्स है, सत्रह हजार कुछ रुपए होते हैं, वो फिक्स है कि इतने मिलते हैं। बहुत सारे कहते हैं बेसिक पे का इतना मिलता है, नहीं, वो फिक्स है कि सत्रह हजार कुछ रुपए आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है भैया। आ जाओ अब देखो छुट्टी की बात करते हैं, इसमें छुट्टी कितनी मिलती है, छुट्टी की बात कर लें, सुनना चाहते हैं छुट्टी कितनी मिलती है, आ जाओ भाई। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जा रहा है पर कोई बात नहीं, जानकारी पूरी इस वीडियो में मिल जाएगी आपको, हर वैकेंसीज के लिए ऐसी जानकारी लाके दे दूँगा, ठीक है। लीव, लीव देखिएगा, इसमें आपको अगर लीव चाहते हो तो एलएपी क्या बोलते हैं यहाँ पर, एलएपी बोला जाता है इस वैकेंसी railway में, ठीक है, बाकी में आपको ईएपी बोलते हैं, ठीक है, तीस पर ईयर। अगर बात करें लीव आपको हाफ एवर पे अगर लेनी है तो बीस पर ईयर मिलती है। कैजुअल लीव जो मिलती है वो दस मिल जाती है, तो काफी छुट्टी यहाँ पर मिल जाती है। और सोलह जो आपको नेशनल हॉलीडे पर, ये भाई डिवीजन मतलब आप किस एरिया में उस हिसाब से, कहीं पर आपको चौदह भी छुट्टी मिलती है नेशनल हॉलीडे की, कहीं पर पंद्रह भी, कहीं पर सोलह, कहीं पर सत्रह भी मिल जाती है, इतनी ही होती है, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं। अगर ट्रांसफर की बात करें तो देखो railway एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सीट जो होती है पर तीन, हर तीन से चार साल में आपको क्या होता है, ये देखो एक, एक इसमें बस थोड़ा सा इसमें डिसएडवांटेज अगर हम कहेंगे तो यही है कि आपको हर तीन साल में कहीं ना दूसरी जगह पर भेजा जाता है, पर ऐसा नहीं कि बहुत दूर भेजा जाता है, जिस एरिया में हो उसके दूसरे स्टेशन पे, उसके इधर स्टेशन पे, यानी आसपास आठ किलोमीटर के अंदर है, ठीक है ना। आ जाओ ऑन रिक्वेस्ट, अगर आप रिक्वेस्ट करके आप जैसे आप पर, आप वहाँ पर लग गए जॉब पर, आपको तुरंत ही हमें चाहिए पर तुरंत नहीं हो सकता, तो लगभग आप तीन से चार साल या पाँच साल जॉब करने के बाद ही आप पहला वहाँ पर क्या बोलते हैं ट्रांसफर ले सकते हैं। दूसरा एक म्यूचुअल ट्रांसफर भी होता है, जैसे मैं हूँ और मेरा दोस्त कहीं दूसरी जगह पर है, तो हम अगर आपको फास्ट ट्रांसफर चाहिए तो आप क्या करेंगे, आप उसके पद पे आ जाएँगे, वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है, इस प्रकार भी हम कर सकते हैं। और स्पाउस ग्राउंड, ये क्या होता है, इसमें क्या होता है, जैसे आपकी वाइफ किसी भी पोस्ट में, सरकारी किसी भी पोस्ट में है, तो आप चाहते हो कि मैं अपनी फैमिली के साथ रहूँ, तो उसके थ्रू भी आप जल्दी से ट्रांसफर ले सकते हैं, यानी आप उधर जाकर तैयार, मतलब जहाँ पर आपकी वाइफ रहती है उधर भी आपको ट्रांसफर मिल जाएगा। तो ये दूसरा पर वो सरकारी पद पर होगी तभी, ठीक है, आ जाएगा। अब यहाँ पर फैसिलिटीज देख लो भैया कितनी बढ़िया मिलती है। देखो railway क्वार्टर मिलता है आपको, ठीक है, टाइप थ्री का क्वार्टर मिलेगा, ठीक है, पहली चीज यह होगी, ठीक है, railway क्वार्टर मिलता है। railway में हॉस्पिटल बढ़िया क्वार्टर मिल रहा है, देखो क्या दिक्कत है। अब जैसे मैंने अभी एक बात की थी एसीएम की, डीसीएम, अगर आप सोचो आप सी सुपरवाइजर से आप सीएस में जाओगे ना और सीएस से एसीएम बनोगे तो आपको पुलिस गार्ड मिलेंगे, ठीक है, बढ़िया गाड़ी मिलेगी, बंगना मिलेगा, कितनी चीजें हैं आपको, और अड़तालीस सौ ग्रेड पे होती है वो, ठीक है, आ जाओ, बहुत अच्छी सुविधाएँ हैं, ठीक है, पर पढ़ने वाला होना चाहिए, मेहनती बच्चा होना चाहिए। railway क्वार्टर मिलता है, ठीक है, railway में हॉस्पिटल की सुविधा आपको मिल जाती है, आपको आपकी फैमिली को। railway में ग्राउंड भी मिलते हैं, कहीं कहीं आपको क्या मिल जाता है वहाँ पर, आ, उसको कह सकते हैं कि कहीं कहीं ग्राउंड मतलब जिम की सुविधा वगैरह भी यहाँ पर आपको मिल जाती है, ठीक है, बात समझ में आई। अब चिल्ड एजुकेशन के लिए आपको तैंतीस सौ पिछहत्तर पर चिल्ड, जैसे आपके दो बच्चे या तीन बच्चे, इनके लिए दो या तीन के लिए पर मैंने समझाया कि तैंतीस सौ सैंतीस हजार सात सौ पचास पर ईयर आपको मिलते हैं, ठीक है, आपके बच्चों के लिए, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, पास की बात कर लेते हैं, पास। अब देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है पास, देखो पास जो होता है आपको फर्स्ट क्लास का, यानी कि फर्स्ट एसी का जो मिलता है वो पाँच साल में एक, ठीक है ना, पाँच साल तक आपको पर ईयर कितना मिलता है, एक मिलता है। और आफ्टर पाँच यानी पाँच साल के बाद आपको तीन पर ईयर तीन मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है। और आपको पीटीओ की, ये पीटीओ क्या होता है सर, पीटीओ ये होता है आपको सेकंड एसी जो होता है, एक तो फर्स्ट एसी की बता दी, सेकंड एसी का भी आपको क्या पर ईयर चार ये मिलता है। देखो तीन और एक चार तो ये मिल रहा है, तो आपको पाँच साल तक चार ये मिले, ठीक है। अभी पीटीओ क्या होता है, पीटीओ में क्या होता है प्यारे दोस्त, जैसे कि मान लो आपको आपका टिकट तीन सौ रुपए का है, तो उसका आपको वन बाई थर्ड यानी कि सौ रुपए आपको देना पड़ेगा बस, और यहाँ भी आपको चार ये मिल रहे हैं, तो कितने, आठ तो पास आपको ऐसे ही मिल गए, बताओ और क्या चाहिए। दूसरी स्कूल, अगर आपका कोई बच्चा कहीं पढ़ने जाता है उसको ट्रेन से सफर करना पड़ता है तो उसके लिए भी आपका पास बन जाता है। दूसरी बात, दिवाली बोनस भाई लोग कहते हैं अठहत्तर दिन का मिलता है, इतना मिलता है, वो सैलरी का कुछ नहीं, फिक्स है सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन, ये फिक्स है कि इतना ही मिलता है, ठीक है भाई, आ जाएगा। अब यहाँ पर फीमेल के लिए कितनी अच्छी पोस्ट है ये और बता देता हूँ दोस्त। फीमेल के लिए जो अच्छी पोस्ट है ये क्या, पहली बात है रेस्पेक्टफुली जॉब है, क्योंकि भाई आपको रेस्पेक्ट इसलिए मिलती है, आपके पास वर्दी है, सब कुछ है, तो आपको लोग पहले इज्जत देंगे, कोई आपको उल्टा नहीं बोल सकता, कुछ नहीं, ठीक है, और आपको सम्मान वाली जॉब है, ठीक है। सेफ्टी की बात करें तो आरपीएफ स्टाफ आपको मिलता है भाई, आरपीएफ के जवान आपको मिलते हैं, जैसे आप ट्रेन में रहेंगे, ठीक है, या आपने देखा होगा स्टेशन आपके क्या होता है, जहां स्टेशन होता है वहां पर आरपीएफ के जवान भी रहते हैं, तो आपको यहाँ पर आरपीएफ के स्टाफ भी आपके साथ रहता है, तो ये भी सेफ्टी है। नियरेस्ट होम, होम के पास में ही आपको जहाँ आपका घर रहता है आसपास ही आपको जॉब करने को मिल जाती है। ये गर्ल, गर्ल्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये गर्ल्स के लिए है, सबके लिए नहीं। ये आरपीएफ की जो स्टाफ की वो मिलती है वो सिर्फ गर्ल्स के लिए है, ठीक है भाई। आ जाओ, नियरेस्ट घर के आसपास ही तुमको मिल जाता है, जिससे अपने बच्चों को भी देख सको और अपनी फैमिली के साथ भी रह सको। दूसरी बात, आपका जो क्या होता है रेपुटेशन वाली जॉब है, रेपुटेशन वाली जॉब है भाई, ठीक है। आपको देखो भाई सैलरी अच्छी है, आपको ज्यादातर आपको वहीं पर रहकर स्टेशन पर रहकर काम करना पड़ता है, ठीक है। और आपको एक्स या वाई सिटीज, जेड सिटीज में नहीं डाला जाता है। ये लड़कियों के लिए और अच्छी बात है, अपनी फैमिली को देख सकती है और अच्छी शिक्षा भी दे सकती है। और प्रमोशन तो मैंने आपको बता दिया, प्रमोशन इसमें हो जाता है, ठीक है। और आपका जो क्या होता है यहाँ पर प्रमोशन हो जाता है, पर प्रमोशन का थोड़ा लंबा प्रोसेस है, आठ से दस साल लग जाते हैं, बस इतना से थोड़ा सा ये है, पर कोई बात नहीं है, आप मेहनत करोगे तो आपका हो जाएगा और आपकी उसको देखकर, ठीक है। डिसएडवांटेज और एडवांटेज को भी बता देता हूं जल्दी से, फिर वीडियो खत्म करते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, पहला देखो यहां पर जो आपको ट्रैवलिंग जॉब, आपको जब ट्रेवलिंग कर रहे हैं तो आठ घंटे का, का टाइम है, पर ट्रेन लेट हो गई दस घंटे तो उसका आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलता है, यानी कि आपको रनिंग के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिलता, बस हाँ ये है कि हजार रुपए पर डे आपको मिल जाता है, ठीक है। और कोई ओवर टाइम का कुछ आपको बेनिफिट यहां पर नहीं मिलता, पहला आपका डिसएडवांटेज ये हो गया। शिफ्ट जॉब, अब ये फिक्स नहीं कि किस शिफ्ट में होगा, आपको पहली में भी रख सकते हैं, दूसरे में, तीसरे में भी, और ये चेंज होता रहता है, ठीक है। नाइट शिफ्ट आप करेंगे तो उसका आपको मिल जाता है, पर आप अगर नाइट में लेट हो गए तो मैंने आपको बता दिया उसका एक्स्ट्रा कोई बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला। प्रमोशन बहुत स्लो है, बस ये बात आपको यहां पर एक और मिलती है। हाँ, एडवांटेज भी इसमें बहुत अच्छे हैं। देखो हमेशा पहली बात तो यह है कि आपको अगर आप वहां पर स्टेशन पे रहकर जॉब करो तो फिक्स है कि आठ घंटे आपको जॉब मिल ही रही है, ठीक है। अगर आप डिप्टी सीटीआई नहीं है तो, क्योंकि डिप्टी सीटीआई में आपको ट्रेन पर भी है, आपको स्टेशन उस पर वहां पर भी काम करना पड़ सकता है। हाई सैलरी है, ठीक है, सबसे अच्छी सैलरी है, ठीक है, अगर आपको डिप्टी सीटीआई के रूप में आपको मिल जाती है। यूनिफॉर्म बात करें तो पब्लिक रेस्पेक्टेबल जॉब है, क्योंकि आप यूनिफॉर्म में तो लोग इज्जत भी देंगे। पोस्टिंग अगर देखें तो मोस्टली एक्स या वाई सिटीज में मिलती है, ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। जेड में बहुत कम मिलती है। नॉन सेफ्टी, ठीक है, आपको यहां पर क्या है, आपको सुविधाएं भी बहुत अच्छी मिलती है और यहां पर रहकर आप पढ़ाई में अपनी तैयारी भी बहुत बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने सब कुछ बताया। बहुत सारे बच्चे कह रहे सर मुझे जे डबल ए की तैयारी करनी है, तो यहां पर भी आपको बहुत अच्छा है, प्रमोशन फास्ट मिल जाता है। मंडे टू सैटरडे ये फिक्स है कि काम करना, संडे संडे और संडे सैटरडे ऑफ रहता है। नौ से पांच जॉब करनी होती है, ऑफिस वर्क ओनली मिलता है, कहीं आपको स्टेशन पे नहीं जाना पड़ता, नो, ठीक है, नो नाइट ड्यूटी, ठीक है, नाइट की कोई शिफ्ट नहीं, फिक्स है कि, और आपका लेस वर्कलोड, वर्कलोड बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ट्रांसफर आपको यहां पर जैसे आपको हर तीन से चार साल में मिलता है, ये फिक्स जॉब है और ओनली डीआरएम या जीएम ऑफिस में आपको पोस्टिंग मिलती है। तो मैंने पूरी जानकारी आपके लिए लेकर आया हूं, तैयारी बढ़िया करिए, इसकी तैयारी हम लोग पूरी कंप्लीट करा रहे हैं। Malviya Classes ऑफिशियल ऐप पे पूरा कंप्लीट बैच आपको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, पेड कोर्सेज पे जाना है, पहले ऐप डाउनलोड कीजिए पेड कोर्सेज, और डायरेक्ट आपको यहाँ पर पूरा कंप्लीट बैच मिल जाएगा। पहले कमेंट करके बताइए, पूरे यूट्यूब पर ऐसी वीडियो नहीं मिल सकती, पूरा डिटेल में डाटा लेकर आया हूं और आप मुझे कमेंट करके बताओ क्या आपको बढ़िया लगी ये जानकारी, एक बार कमेंट करके बताओ, बड़ी मेहनत करके लाया हूं। और अगर आपको ऐसी इंफॉर्मेशन किसी और, जैसे मैंने सीसीटीसी सुपरवाइजर की मैंने बताई, अगर आपको किसी और, चाहे गुड्स गार्ड हो, सीसीटीसी की बात करें या किसी के लिए भी आपको ऐसी वीडियो चाहिए पूरा डिटेल में, तो आप कमेंट करना, मैं उसके ऊपर आपको जरूर पूरी जानकारी और इसी प्रकार लेकर आऊंगा। सभी को नमस्कार। बस इस बात का ध्यान रखिएगा, मिशन एक हजार हमारा ntpc का स्टार्ट हो गया है।
ठीक है, ये आपका इस बार पहली बार ऐसी वैकेंसी आई है, तो इसका फायदा उठाइएगा। जाइए, कॉन्टैक्ट नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर दिया है।